दोस्तो नमस्कार, तो बिलावल साब आए, बिलावल साब गए, बिलावल भुट्टो जर्दारी, परकिस्तान के विदेश मंत्री हैं, वो गोवा में संगाई की मीटिंग करने के लिए आए, पहले तो बहुत नानुकर कर रहे थे, यह सोच रहे थे कि शायद इंडिया उनके पैर पकड़ेगा कि आजाओ भई आजाओ, हम नहीं आएंगे, हम वीडियो कानफ्रेंसिंग से वर्चुवर मीटिंग करेंगे, यह करे लेकिन ऐसा लगता है, कि रूस और चाइना को खुश करने के चकर में, भाई साब को आने के लिए मजबूर होना पड़ा, वह में आए, बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने पाकिस्तानी लिबास पहन रखा था, मुझे याद है, तारीक पते हमेशा कहते थे, कि पाकिस्तानियों को, यूपी की ड्रेस पहनने का, श्कॉक है, और पूरे पाकिस्तानियों को उन्होंने यूपी के ड्रेस पहना दी है, वही लंबा, कुर्ता, पैजामा, पर से एक अजकन टाइप, कुछ पहन के रखा था, खेर, जिस तरीके से, दूसरे विजयस मंत्रियों का जैसंकर साहब ने स्वागत किया, और जिस तरीके से, विलावल साहब का स्वागत हुआ, जैसंकर साहब के द्वारा, वो आप लोगों ने देखा ही होगा, यहां सब तो ठीक है, लेकिन, जैसंकर साहब ने, मिटिंग खतम होने के बाद, जो प्रेस क्लाफेंस की है, और जिसमें उन्होंने, श्पर्थ तोर पर कहा है, कि जो देश, टर्र की इंडस्ट्री चला आता हो, उस देश से हम बात नहीं करेंगे, यह इत्वाक नहीं हो सकता कि, जिस दिन बिलावल गोवा में हैं, उसी दिन, प्रजवरी में, आतंक वादियों ने, हमारे पांच्छे जवानों को खिर से मार दिया, पकिस्तान और पकिस्तान के इस्टब्लेस्मेंट, हमेशा यह कोशिश करता है, कि जबी भी हिंदुस्तान और पकिस्तान के बीच में कोई मात्पूर्ण गटना होने वाली है, उसमें यह लोग खुरापास कर देते हैं, गुलावर साहब काली हां आता आये थे, काली हां चले गए, इससे पहले, मज़े खाल में 2011 या 2012 में इन्हें के पार्टी जब सरकार में थी, उसमें जो आज इनकी उप विदेश मंत्री हैं हिना रभाडी वो भरत में आई थी, मतब करीब 11-12 साल के बाद किसी विदेश मंत्री का यह भारत का दोरा है, पाकिस्तान हमेशा कश्मीर के बारे में और एक पूरह पर बोलता रहा, हमने नेरु के ब्लंडर में एक बात बताए थी कि कश्मीर की प्राब्लम का सूत्र दखार, लाड माउन बेटन, जबाला नेरु, आधी लोग थे और शेख अब्दुल्ला उसमें बढचा कर रिस्पॉंस बिल थे, जम्मु कश्वीर के चक्कर में पकिस्तान ने भारत के साथ तीन ये प्रेटिकल चार लडाई लड़ी, उनिश्व सेटालीस में जब भारत आजात हुआ उस समय वहां पर कबालियों के भेस में ठोजे गुचेड़ी गई, हमारे उस समय के वाइसराय लाट बाउड मेटन ने इंडिलिबरेटली उनको आने दिया, उनको सम मालूम था कि क्या हो रहा है क्यों कि वह कमांडर इंचीफ इंडिया के बी थे और पाकिस्तान के बी थे, जब हमारी फोजों ने उनको खदरना शुरू किया तो हमारे पहले प्रिदान मंत्री लाल बाद उस्राथी ने उनको एक सीमा तक जाने के बाद रोक दिया, और फिर मामले को लेकर के सहिंजु त्राश्व में चले गए गया है कि से खब्दुल्ला जो कॉन्वर्टेट कस्मीरी पंडित थे और उनके कंवर्जन से पहले कॉल जातके ही थे जैसे कि जवाला नहरू कॉल जातके थे उनके बीच में अच्छी खाशी दोस्ती रोसे दो पुर्दुला को जवाला ने रूप किसी भी हद तक होते थे किये जम कश्मीर के मंत्री या पतान मंत्री बने रहे हैं और इसी लिए उप्राबना उन्होंने क्रियेट किये थी इसके बाद कि 1965 में आयुक खान साहब ने कि एक कुशिस की कि कश्मीर को किसी तरीके से लिया जाए उस समय आपने सोचा था कि हिंदुर्तान ने पाकिस्तान के साथ चाइना के साथ जो अभी युद्ध हुआ है उसमें बुरी तरीके से मात खाई है तो भारत के पास कोई यादा असलाहे या आम्स अमनुशन तो है नहीं इसलिए चलो मुका ले लेते हैं लेकिन लाल पादु स्वाथ्ती ने बहुत ज़्यदा जीवट दिखाया और वो फार गया इसी देख कैसे 1970 में बांगलादीश मुक्ति के समय जब भारती फोजें मुक्ति वाणी सेना की कि समर्थन कर रही थी तो इन्हों ने प्रश्चमी सेक्टर में प्रजस्तान से लेकर के पंजाब और यूपी तक बंबर्शा कर दी और चकर में फिर से एक लड़ाई हुई जो सब्सक्राइब दिन तक तीन दिसंबर को शुरू वी थी तीन दिसंबर से लेकर के सत्रा इसंबर तक चली इसके पर जून 1999 में उस समय के जनरल मुसर्णफ ने कुछ सेना के खौजियों को कारगिल और द्रास की बाड़ियों फेच दिया उनका इरादा था कि कारगिल और द्रास को हिंदुर्टान से काड़ देंगे तो लड़ा यह जानी पाएंगे उसके ब दोस्त चाइना का कभजर हो जाएगा कि उसमें हमारी फोजा ने उनको अच्छी तरिके से मुकाबला किया और वो लोग कि सफेज चंड़ा दिखाते हुए वापस चले गए उस समय लोगों ने अपनी जवानों की अपने फोजियों की लासे भी नहीं उठाई थी अब आते हैं विलावर बुट्टो के एस्यों मीटिंग में आने को क्लिए करते हैं जैसंकर ने कहा कि जो लोग जो देश टर्रिस्ट से पीडित हैं टर्रिजम से पीडित हैं वो टर्रिजम के सपोर्टर के साथ में नहीं बैठ सकते उनसे बाचीत नहीं कह सकते जैसंकर ने आगे का हकिल विलावर फुट्टो कि यहां पर कि एस्यों की मीटिंग अटेंड करने के लिए आए हैं और उसमें वो कि मल्टी लेटर डिप्रमासी के हिस्सा है और इसके अलावा हमेज़ से कि इस विजिट को किसी और तरीके से नहीं देख सकते यानि कि इस मीटिंग में कोई द्विपक्षी बाइलेटरल बात नहीं होगी यह बोला है जैसंकर ने एक अज़िव सी बात कही जैसंकर ने बोला कि में अतंक बात के ऊपर पाकिस्तान के उपर विश्वास नहीं किया जह सकता जैसे ऑनके उनकी और एक्सेंज उपर तो शंकर ने आगया बोला कि हम लोगों को मिल करके आचक बाते खिलाफ लड़ना चाहिए और अगर इस लड़ाई में कोई भी देश अपनी आख बंद कर लेता है तो सबसे बड़ा नुक्सान होगा हमें किसी को भी कि पॉल्टिश्यान हो यह कोई भी उसको टेलिज्यम की आल में चुपने की इजाजत नहीं देने चाहिए आप लोगों को एक छोटा सा मैं वीडियो दिखाता हूं जिसमें बस देखिए कैसा है यह आ रहे हैं और कैसे जा रहे हैं मैं ज्यादा इसको लंबा नहीं चलाओंगा सिर्फ देखिए कि जैसे इंकर साहब ने बुट्टो साहब के साथ तैसा विवार किया है इन दोनों महनुभाओं का आप चेहरा देखिए बुट्टो साहब सामने देख रहे हैं जैसे इंकर साहब के चेहरे की तो आप पढ़ी रहे होंगे कितना अज़काज है यह इस से पहले देखिए क्या हुआ था और प्ड्राट। लार मेंघट लिवाुआ आई कर दोैंटानिक सबस्क्राइब का रिएम पृट्गर्ट में भी को आई तादिन हम्हें ज्मनेक का विएक तू लिए।। और बेट विएनगा प्रॉमोर जस्टीफियर पान आ शाधारी मैंसे प्रॉकस पर रॉरिषम एक रॉरिश पांसारी ज विखिस टोड़काध पारिश्तिफो स्टूरिड थी विप्तिवें खिरिक टॉरिश्टिव फॉरिश परिश्डिश्थे एंद रॉरिषम इंदेंज्टि नजे आफेड़ीजिए कोटा बाइट लियुडिए मेचैस वान सता हुपमारीज लिए ट्यासिति एंपर ट्रियूस वे रविर्टीट विर्टी मेच्टिछ अटाइब ट्रियूस अब्हाँ विर्टीकि देगीजिए कीज उचेका इंट वे थे विर्कुटितिक श्रॉस कि देख लिया है तो है धारत की पॉलिसी पाकिस्तान के प्रति क्रिश्चल क्लियर है जब तक पाकिस्तान अपने जमीन से पातंक वाद को फिलाता रहेगा जब तक हमारे बेकसूर नागरिक और जवान मरते रहेंगे तब तक इंडिया पाकिस्तान के साथ किसी की तरीके की कोई बाचीत नहीं करेगा वैसे तो आप लोगों न देखा ही है पाकिस्तान के बुरे हाल है वहाँ पर आटा नहीं मिल रहा है वहाँ पर गैस भी शायद प्लास्टिक के बैग में लेके जा रहें लोग रोज मार पीठ हो रही है खाने पीने का जुगार नहीं हो रहा है लेकिन हां भई हम लोग मुहमद साब की हर एक बात को सही मानेंगे और हिंदुतान में गजवाए हिंद करेंगे कश्मीर हम लेंगे ये उनक मारी शुक्काम नहीं है मैं यहीं पर अपने इस वीडियो को समाग करता हूं लगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा वह आप इसको लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्क्राइब करें और आगे आने वाले वीडियो के लिए बेल इकान दबादें thank you manavad namaskar